नमस्कार साथी, स्वागत है आप सभी एस्पिरेंट्स का इस Iconic Students पे। साथी कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे और अपने तैयारी को पूरा कर रहे होंगे। इसी कड़ी में साथी आज जो हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नया विषय लेकर आए हैं जो कि पर्यावरण। आप सभी के कहीं ना कहीं आप सबको पता होगा कि आपके सिलेबस में पर्यावरण की भी बात की गई है, EVS की। तो हम इसी कड़ी में सोचे साथी कि हम तो सब कुछ कवर करवा दिए हैं, लेकिन एक पर्यावरण है जो कि आपका बच रहा था, तो हम यह पर्यावरण को भी लेकर आ गए हैं। अब रेगुलर पर्यावरण पे पूरा क्लास आपका मिलेगा साथी, साथ में कुछ इंपॉर्टेंट पर्यावरण के बारे में हम बात करेंगे और उस पर एक एक चैप्टर करके बात करेंगे और उस पर आपको हम प्रूफ के साथ भी दिखाएंगे कि किस किस एग्जाम में कौन कौन से प्रश्न पूछे गए हैं पर्यावरण पे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सेशन है। लेकिन इससे पहले साथी आप सभी को बता दें कि इस चैनल पर पूरा शिक्षक भर्ती का Classes अपलोड किया गया है, पूरा सिलेबस पढ़ाया जा रहा है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल पे आप आए हैं तो प्लीज़ चैनल को शेयर कर दीजिए, साथ ही सब्सक्राइब कर दीजिए, तभी हम रेगुलर आपके लिए कंटेंट ला पाएंगे, रेगुलर Classes ला पाएंगे। ठीक है, तो रिक्वेस्ट है कि आप सेशन में रुके रहिएगा और जिन साथी को यह पीडीएफ चाहिए वो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेंगे। साथ ही क्लास ओवर होते के साथ आपको वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं साथी। आज का जो आपका पर्यावरण का पहला जो कहीं ना कहीं एक चैप्टर है, यह आपका है पर्यावरण एवं सतत विकास, जिसमें हम सबसे पहले बात करेंगे कि पर्यावरण होते क्या हैं। ठीक है, पूरा हम लोग एक थ्योरी के माध्यम से, कहानी के माध्यम से समझेंगे अच्छे से। उसके बाद हम साथ ही क्वेश्चन का भी आंसर करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि किस किस एग्जाम में कहां कहां से प्रश्न पूछे गए हैं पर्यावरण से संबंधित। ठीक है, तो बस आप लोग क्लास को पूरा देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है और एक बार आप सब शेयर जरूर कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं साथ ही। सबसे पहला बात कह रहा है पर्यावरण वास्तविक में होता क्या है। ठीक है, मेरा उद्देश्य रहता है कि सभी के लिए हम कंटेंट लाएं, चाहे वो सीनियर स्टूडेंट हो, जूनियर हो, सबको समझ में आना चाहिए। तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा साथी कि पर्यावरण अगर आप कभी नहीं भी पढ़े हो फिर भी आपको समझ में आना चाहिए कि पर्यावरण है क्या। तो देखिए, पर्यावरण जो है था साथी, पृथ्वी पर पाए जाने वाले, ध्यान दीजिएगा, भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे एवं जीव जंतुओं का समूह जो हमारे चारों ओर है उसको हम क्या कहेंगे साथी? तो सामूहिक रूप से पर्यावरण कहते हैं। कोई समस्या? पर्यावरण का मतलब क्या होता है? इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंटल का मतलब क्या होता है? जो हमारे आसपास होते हैं उसी को ना हम कहते हैं। तो यहाँ सीधा शब्द में बताया गया है कि पर्यावरण क्या होता है, किसी को कोई समस्या नहीं होना चाहिए। ठीक है, और एक चीज़ याद रखिएगा कि यहाँ पे आप जो कुछ भी यहाँ पे पढ़ रहे हैं इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि इसी से संबंधित आगे हम आपको क्वेश्चन का आंसर करवाएंगे तब आपको देखने को मिलेगा, तो इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे हम बात करें तो ध्यान दीजिएगा, पर्यावरण के साथ ही ये अजैविक और जैविक संग-, संगठन आपस में सक-, अंतक्रिया भी कहते हैं, ठीक है। तो पर्यावरण को हम क्या कहते हैं साथी, तो पर्यावरण के अजैविक और जैविक संगठन को आपस में अंतरक्रिया कह-, भी कहते हैं, इसको आप लोग याद रखेंगे। और यह संपूर्ण प्रक्रिया एक तंत्र के रूप में संचालित होती है जिसे हम पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं साथी, ठीक है। कई बार आपको जब practice set हम बता रहे थे, पढ़ा रहे थे, तो आप देखते होंगे पारिस्थितिक तंत्र के बारे में बहुत सारा प्रश्न पूछा जाता है। तो वहाँ पे आप सभी को हम कई बार बताए भी हैं कि पारिस्थितिक तंत्र जो होता है वो पेड़ पौधे से संबंधित ही होते हैं, पर्यावरण से संबंधित ही होते हैं। तो यहाँ पे आप लोग समझ गए होंगे कि पारिस्थितिक तंत्र के रूप में परिभाषित किसको किया जाता है। आगे हम बात करें तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे पर्यावरण की अगर हम बात करें साथी तो ध्यान दीजिएगा, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जो आया था यह आपका कब आया था, तो साथी 1986 में आया था, ठीक है। और पर्यावरण किसी जीव के चारों ओर तरफ घिरे भौतिक एवं जैविक दशाओं और उनके साथ अंतक्रिया को सम्मिलित कराता है। आपसे पूछ दिया जाएगा कि पर्यावरण से आप क्या समझते हैं, तो आप साथी पर्यावरण के बारे में अब एक नहीं बल्कि कम से कम 4 से 5 पॉइंट में पर्यावरण के बारे में आप किसी को समझा पाएंगे। पहला कि पर्यावरण क्या है, तो ध्यान दीजिएगा साथी, पर्यावरण पृथ्वी पर पाए जाने वाले भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे एवं जीव जंतुओं का समूह जो है वो हमारे चारों ओर जो होता है उसी को तो हम पर्यावरण कहते हैं। आगे अगर बात की जाए कि पर्यावरण अधिनियम कब आया था, तो 1986 में आया था साथी। और इसके अनुसार पर्यावरण किसी जीव के चारों तरफ घिरे पौध भौतिक एवं जैविक दशाएं और उनके साथ अंतरक्रियाओं को सम्मिलित कराता है, ठीक है। तो इस सब बातों को आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। देखिए हमारा प्रयास है कि आपका जितना बन सके मुझसे आपका सिलेबस हम खत्म करने का कोशिश कर रहे हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि सेशन में जुड़े रहिए, बने रहिए, लास्ट तक सब कुछ आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो साथ ही आगे अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक चीज़ याद रखेंगे कि पर्यावरण जो है, यह पर्यावरण शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, पर्यावरण शब्द बना कैसे है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे। तो ध्यान दीजिएगा साथी कि परि और आवरण शब्दों को जोड़ने पर क्या बनता है, तो पर्यावरण शब्द बनते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। ये आपको बहुत सारे ऐसे बुक हैं साथी को जो कि नहीं मिलेगा ये सब चीज़, तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको एकदम बेसिक से समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि पर्यावरण जो शब्द हैं यह किससे बने हैं, तो परि और आवरण, ये दो शब्दों से मिलकर क्या बनता है, तो पर्यावरण शब्द की उत्पत्ति होती है। इसको याद रखेंगे, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है क्या होता है, तो जो आवरण हमें चारों ओर से घेरे हुए होते हैं उसी को तो हम पर्यावरण कहते हैं। कोई दिक्कत? इसका शाब्दिक अर्थ समझ गए? शाब्दिक अर्थ क्या होता है पर्यावरण का? जो चारों ओर से हमें घेरे होते हैं उसको हम पर्यावरण कहते हैं, एनवायरनमेंट कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से समझने का प्रयास कीजिएगा। चलिए आगे हम बात करते हैं साथी, तो यहाँ पे आपको फ्लो चार्ट के माध्यम से भी समझाने का प्रयास किया गया है कि पर्यावरण होते कैसे हैं और क्या होते हैं। तो देखिए हम थोड़ा सा समझाने का प्रयास करेंगे। यहाँ देखिए सबसे पहले है साथी एस्ट्रो ट्रोपोस्फेयर, जिसको हम क्षोभ मंडल कहते हैं, और दूसरा है साथी आपका समताप मंडल। ठीक है, समताप मंडल जिसको हम एस्ट्रो स्ट्राटोस्फेयर कहते हैं। यह दो भागों में विभाजित होता है और यह अलग-अलग बनकर साथी क्या निर्माण करता है, तो वायुमंडल का निर्माण करता है, एटमॉस्फेयर का निर्माण करता है, दोनों मिलकर। ठीक है, फिर एटमॉस्फेयर जो है यह हमें पर्यावरण कैसे आखिर दिलाता है, हमारे आसपास जो वातावरण है यह कैसे बनते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो जो एटमॉस्फेयर होता है साथी, यह एटमॉस्फेयर जो है यह जीव मंडल बायोस्फीयर तक पहुंचता है। बायोस्फीयर जो है यह जलमंडल हाइड्रोस्फीयर पहुंचता है, और हाइड्रोस्फीयर जो है यह स्थल मंडल तक पहुंचता है, और स्थल मंडल जो है यह फिर से कहाँ पहुंचता है, तो वायुमंडल तक पहुंचता है। इसी को एक प्रकार से हम कह सकते हैं साथी कि जो चक्र है यह चक्र चलते रहता है, और इसी चक्र के अंतर्गत जो होता है साथी यह अपना क्या बनता है, तो पर्यावरण का विकास होता है, पर्यावरण का उत्पत्ति होता है। ठीक है, समझ रहे होंगे मेरे बात को। आप सबको समझाने का हम प्रयास कर रहे हैं कि पर्यावरण कैसे उत्पन्न होते हैं, हमारे पास जो वातावरण बनता है साथी, मौसम क्लाइमेट चेंज होता है, ये कैसे होता है, तो समझने का प्रयास कीजिएगा कैसे होता है। यहाँ पे आपको बताने का प्रयास किया गया है कि कैसे हो रहा है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो दो भागों में यहाँ पे विभाजन हो रहा है। पहला है जीवमंडल, दूसरा है स्थल मंडल। ध्यान से समझिएगा, जीव मंडल में जो आते हैं साथी, यह आपका एक आएगा पौधे, दूसरा आएगा जंतु। पौधे में वो सभी पौधे आएंगे साथी, आप सभी को पता होना चाहिए कि पौधे में क्या आएंगे, सभी पादप आएंगे। वहीं जंतु की अगर हम बात करें तो जंतु में क्या आएंगे, तो जीव जंतु में साथी जानवर जितने होते हैं वो सभी आएंगे, और साथ में हम मनुष्य जो हैं यह भी हम जंतु के अंतर्गत ही आते हैं। तो यहाँ आप समझ गए होंगे कि बायोस्फीयर के अंतर्गत कौन-कौन आएंगे, तो कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। एक तो पौधे आएंगे, दूसरा जंतु आएंगे। जंतु में भी कौन-कौन होंगे, तो जंतु में साथी वो सभी जंतु होंगे जो सांस ले सकते हैं, बोल सकते हैं, जिसमें साथ ही हम कहें तो आपका जानवर भी होंगे और मनुष्य भी होंगे। ठीक है, उसी के अगर बात करें हम स्थल मंडल में, तो स्थल मंडल में क्या होंगे साथी, तो स्थल मंडल में आपका पर्वत होंगे, मैदान होंगे और मरुस्थल होंगे। ये सभी अगर नहीं होंगे तो क्या हमारा पर्यावरण स्वच्छ होगा? बिल्कुल नहीं होगा। इसीलिए साथी पर्यावरण को बनाने के लिए ये कहीं ना कहीं एक दूसरे का क्या है, सभी को सपोर्ट करना पड़ता है। ठीक है, इस प्रकार से आप लोग समझते चलेंगे। हम छोटा सा प्रयास कर रहे हैं समझाने का, उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ रहा होगा। अब कहता है साथी कि जलमंडल क्या है। जलमंडल भी इंपॉर्टेंट है। अगर जल नहीं होगा तो क्या पर्यावरण सुरक्षित होगा? बिल्कुल नहीं होगा। तो साथी जल में अगर बात की जाए तो इसमें आपका हिमनद, झील है, नदी है, सागर है, ये सभी आते हैं। जितने जलमंडल हैं ये सभी आते हैं। ये क्या है? तो पर्यावरण एवं उनकी अंतरक्रियाएं हैं। पर्यावरण जो क्रियाएं करती है, कैसे करती है, यह एक छोटा सा फ्लो चार्ट के माध्यम से समझाने का प्रयास था। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आप बहुत अच्छे ढंग से समझे होंगे और किसी को समझा भी पाएंगे। आगे बढ़ते हैं तो ध्यान दीजिएगा, अब कुछ और भी इंपॉर्टेंट यहाँ पे पॉइंट है, ध्यान दीजिएगा। पर्यावरण एक अविभाज्य समष्टि है तथा जैविक एवं अजैविक तत्वों वाले पारिस्थितिक क्रियाशील तंत्रों की क्या है साथी, इसकी रचना होती है। अब आपसे पूछ दिया जाएगा कि साथी पर्यावरण का किस प्रकार से रचना होता है, तो साथ ही याद रखना है आप सभी को, यह जैविक और अजैविक तत्वों वाले पारस्परिक क्रियाओं तंत्रों को इसकी संरचनाएं कराती है मिलकर। ठीक है, इस प्रकार से आप याद रखेंगे। पर्यावरण के तीन घटक होते हैं, कौन कौन? तो साथ ही याद रखेंगे पहला घटक होता है जो भौतिक या फिर अजैविक कहेंगे। ठीक है, जैविक और अजैविक आप सभी लोग पढ़े होंगे, उम्मीद करते हैं कि इतना तो आप लोग जानते होंगे जैविक क्या होता है अजैविक क्या होता है, बायोटिक और अबायोटिक आप लोग जानते होंगे, तो इतना आपको समझदारी होना चाहिए। अब बात की जाए कि घटक कितने हैं, तो तीन है साथी। कौन? एक जैविक है, दूसरा एक अजैविक है, दूसरा जैविक है और तीसरा क्या है, तो तीसरा आपका सांस्कृतिक, जिसको हम मानव निर्मित गतिविधियां कहते हैं। इसके अंतर्गत क्या क्या आएंगे सबको समझेंगे। पहला है आपका अजैविक, जिसमें स्थल आएंगे, वायु आएंगे, जल आएंगे, ये सभी प्रमुख चीज आएंगे। उसके बाद जैविक है, जैविक में क्या आएंगे, तो जैविक में वो चीज आएंगे जो कि सांस ले सकते हैं, लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स आपने पढ़ा होगा। तो जैविक क्या हो गया साथी, जैविक हो गया आपका जो सांस लेते हैं, पादप सांस लेते हैं बिल्कुल, जंतु सांस लेते हैं बिल्कुल, सूक्ष्म जीव छोटा से छोटा अगर कोई जैसे फंगी बैक्टीरिया, तो इसमें भी तो सांस लेने की क्षमता होती है, बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार से जीव सभी क्या होंगे, जैविक होंगे। वहीं अजैविक जो होगा साथी वो सांस ना लेता हो, जिसमें स्थल हो गया, वायु हो गया, जल हो गया, ये सभी चीज होंगे आदि आप लोग सोच सकते हैं क्या क्या होना चाहिए। वहीं अगर बात की जाए तीसरा घटक की, तो यह आपका होगा सांस्कृतिक, जिसको हम मानव निर्मित गतिविधियां कहते हैं। इसमें क्या क्या होगा समझिएगा। यहाँ पे सांस्कृतिक पर्यावरण के अंतर्गत आर्थिक, सामाजिक तथा राजनीतिक गतिविधियां शामिल होती है। ध्यान दीजिएगा, आपसे पूछ दिया जाएगा कि पर्यावरण में जो सबसे तीसरा गतिविधियां हैं, तीसरा घटक है सांस्कृतिक, इसके अंतर्गत क्या-क्या होते हैं। ध्यान दीजिएगा, इसके अंतर्गत साथी आपका आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक गतिविधियां शामिल है। ठीक है, कैसे शामिल है समझेंगे, थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखिए, ध्यान दीजिएगा। पर्यावरण कई संगठनों के से निर्मित एक संरचना है और यह सभी जैविक और अजैविक अवयवों का सम्मिश्रण है। ठीक है, फिर से हम आपको बता देते हैं साथी कि पर्यावरण जो है यह क्या है, तो यह सभी जैविक और अजैविक अवयवों का एक सम्मिश्रण है जो कि जीवों को चारों ओर से क्या करता है, तो प्रवाहित करता है। साथ ही कैसे प्रवाहित करता है यह भी समझाने का प्रयास करते हैं। अगर जैविक है तो क्या अजैविक नहीं होंगे तो व्यक्ति जी पाएगा? नहीं जी पाएगा। अगर मान के चलिए हम मनुष्य हैं तो हम मनुष्य तो जैविक के अंतर्गत आ रहे हैं, यह बिल्कुल सत्य है, लेकिन वहीं अगर स्थल नहीं होंगे, वायु नहीं होंगे, जल नहीं होंगे, तो ये क्या हम जीवन हमारा सुरक्षित रह पाएगा? नहीं। यही यहाँ पे समझाने का प्रयास कर रहा है साथी कि हमें क्या है, तो चारों ओर से जैविक और अजैविक सभी चीज मिलकर चारों ओर से क्या करता है, प्रवाहित करता है। कोई समस्या? चलिए बढ़ते हैं आगे। पर्यावरण के कुछ कारक भी होते हैं साथी, जिसमें संसाधन के रूप में कार्य करते हैं और कुछ कारक नियंत्रण के रूप में कार्य करते हैं। ठीक है, सब कुछ समझेंगे, ध्यान दीजिएगा। पर्यावरण को बृहद और लघु स्तर पर समझना जा सकता है, इसके लिए ही क्षेत्रीय तथा भूमंडलीय स्तर पर भी पर्यावरण के विभिन्नताएं पाई जाती है। चलिए आगे हम बात करते हैं, तो आगे ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग, यहाँ ध्यान दीजिएगा। ये आपका साथ क्या कौन सा चैप्टर था साथी, तो यह आपका था पर्यावरण एवं सतत विकास। पर्यावरण का किस प्रकार से विकास हुआ है, पर्यावरण की क्या परिभाषा होती है, तो ये आज आपका पहला क्लास था जो कि एक कह सकते हैं इंट्रो क्लास था। ठीक है, अब हम चलेंगे साथी क्या, तो इसके बारे में हम कुछ प्रश्न करेंगे। ठीक है, कि देखेंगे हम लोग कौन कौन से एग्जाम में पर इस पर आपका क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, यहाँ पे आप पर्यावरण एवं उसकी संरचनाओं का भी बात किया गया है, जो कि यहाँ पे आप फ्लो चार्ट के माध्यम से समझ सकते हैं साथी। ठीक है, ये आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आराम से आप लोग घर पे बैठ के चीज़ों को समझिएगा, रिवाइज कीजिएगा और आपको यकीन मानिए साथी पूरा आपका पर्यावरण कंप्लीट करवा कर ही हम रहेंगे। अब आपका स्टार्ट हो गया है, बस आप लोग से इतना विनती है कि अधिक से अधिक शेयर कीजिए इस चैनल को। हम बार बार बोल रहे हैं कि आपको ऐसा कोई भी चीज़ नहीं होगा जो इस चैनल पर ना मिलेगा। बस इतना कीजिए कि आप लोग अपने परिवार को बड़ा कीजिए, तभी और भी मज़ा आएगा। तो ये तो हम समझ गए साथ ही सब कुछ कि पर्यावरण क्या है, कैसे है, नहीं है। अब हम कुछ क्वेश्चन टेस्ट सीरीज के माध्यम से कर लेते हैं और आप लोग भी इसमें सही उत्तर देते चलिएगा। ध्यान दीजिएगा, कह रहा है पर्यावरण से अभिप्राय है। पर्यावरण से क्या अभिप्राय है, अभी जस्ट हम आपको यहाँ पे बताए हैं, क्या बताए हैं देखिए ध्यान दीजिए, प्रूफ के साथ बात करेंगे कि साथ ही पर्यावरण क्या है, तो पृथ्वी पर पाए जाने वाले भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे, जीव जंतु, ये सभी जो हमारे चारों ओर होते हैं यही तो पर्यावरण कहलाते हैं ना। तो क्या यहाँ पे पर्यावरण से अभिप्राय है, कोई समस्या आपको उत्तर देने में कोई समस्या है? चलिए जल्दी दीजिए उत्तर, क्या होना चाहिए इसका उत्तर जल्दी से दे दीजिए। और साथ ही यह आप देख सकते हैं यूपीपीएससी 2006 में यह प्रश्न पूछा गया है।
ठीक है, तो देख सकते हैं प्रूफ कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कहाँ आपका क्वेश्चन पूछा गया है। तो यह आपका हो जाएगा साथी उपयुक्त में से सभी। ठीक है, क्या हो जाएगा? भूमि, जल, वायु, पौधे एवं पशु जो की है यह प्राकृतिक दुनिया जो कि इनके चारों ओर अस्तित्व में होती है, यह भी होगा उन संपूर्ण दशाओं का योग जो व्यक्ति को एक समय बिंदु पर घेरे हुए होती है और भौतिक, अजैविक और सांस्कृतिक तत्वों की अंतरक्रियात्मक व्यवस्था जो कि हमें क्या करती है, अंततः संबंधित होती है, यह हमें पर्यावरण का सीख देता है, पर्यावरण का परिभाषा बताता है। ठीक है, चलिए इसका नंबर क्या हो गया साथी, आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे उत्तर देख सकते हैं सही है। हम बात करें आगे तो यहाँ पे आपको कुछ फैक्ट भी दिया गया उसी के बारे में जो कि हम एक्सप्लेन कर दिए हैं, फिर भी एक बार यहाँ पे आप लोग देख लीजिए ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। पृथ्वी पर पाए जाने वाली भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे एवं जीव जंतुओं का समूह जो हमारे चारों ओर होता है साथी, यही तो सामूहिक रूप से पर्यावरण कहलाता है, जो कि हम बार बार अभी चिल्लाकर बोल रहे हैं। पर्यावरण के क्या होते हैं तो अजैविक और जैविक संगठन आपस में अंतरक्रिया भी करते हैं, जो कि हम अभी ऊपर वाले स्लाइड में पढ़ चुके हैं। और ये संपूर्ण प्रक्रिया एक तंत्र के रूप में संचालित होता है साथी, जिसे हम पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। कोई समस्या? पर्यावरण जो था यह अधिनियम कब आया था तो 1986 में आया था साथी, जिसके अनुसार पर्यावरण किसी जीव के चारों तरफ घिरे भौतिक और जैविक दशा और उनके साथ अंतरक्रिया को क्या करता है तो सम्मिलित करता है। चलिए आगे हम बात करते हैं। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहे हैं और आपका नोट्स का काम करेगा, बस आप लोग क्लास में बने रहिए। आपसे विनती है कि क्लास में बने रहिएगा, सब कुछ आपको मिलेगा। कह रहा है पर्यावरण किससे बनता है। देखिए अभी तो जस्ट बताए हैं आपको फ्लो चार्ट के माध्यम से पर्यावरण कैसे बनेगा, जल्दी बता दीजिए, जल्दी बता दीजिए। यह आपका देखिए bpsc 53 का और 55 का प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है। देखिए आपको प्रूफ के साथ ला रहे हैं। पहले आप लोग कह रहे थे कि सर ये क्वेश्चन नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, वो नहीं आएगा, लेकिन अब आप प्रूफ कर सकते हैं, बिलीव कर सकते हैं कि यह सभी जो है यह उसी लेवल का क्वेश्चन है जिस लेवल का आप तैयारी कर रहे हैं। तो जल्दी से बता दीजिए साथी इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर होगा आपका उपयुक्त सभी। ठीक है, क्या होगा? जीवीय घटकों से, अजैव घटकों से और भू आकृतिक घटकों से। देख लेते हैं हम लोग, थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा तो यहाँ समझ लेंगे। चलिए, पर्यावरण एक अविभाज्य क्या है, सम्मिश्र अथवा साथ ही जैविक और अजैविक तत्वों वाली पारस्परिक क्रियाशील तंत्रों की एक क्या है, इसकी रचनाएं होती है और इसे जैविक और अजैविक भू आकृति घटक शामिल होते हैं साथी। अर्थात आपका जो बी डी नंबर था यह क्या है आपका सही है। नेक्स्ट हम बात करें तो कहता है सामान्यतः पर्यावरण को निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है।
निम्नलिखित में से कौन सा एक इस वर्गीकरण का अंश नहीं है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जल्दी बताइए क्या होगा इसका आंसर। इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बता दीजिए आप सभी लोग। तो यह आपका हो जाएगा साथी क्या, जल्दी से बता दीजिए, यह आपका यूपीपीएससी में पूछा गया प्रश्न है। तो यह होगा आपका परिचालन पर्यावरण। कैसे होगा समझ लीजिए। यहाँ पे देखिए, सामान्यतः साथी पर्यावरण को हम भौतिक पर्यावरण, फिजिकल इन्वायरमेंटल, सांस्कृतिक पर्यावरण, कल्चरल इन्वायरमेंटल और जैविक पर्यावरण, बायोलॉजिकल इन्वायरमेंटल में वर्गीकृत करते हैं, ठीक है, विभाजन करते हैं। भौतिक पर्यावरण के अंतर्गत भू आकृति, जलाशय, जलवायु, मृदा, चट्टान, खनिज आदि आते हैं। वहीं सांस्कृतिक पर्यावरण में साथी क्या आते हैं, तो मानव निर्मित गतिविधियां आती हैं, जो कि हम अभी ऊपर पढ़ लिए हैं। इसमें क्या है, तो आर्थिक है, सामाजिक है और राजनीतिक स्थितियां आती है। वहीं हम बात करें साथी जैविक पर्यावरण में, तो ये क्या है, तो इसके अंतर्गत वनस्पतियां, जीव जंतु तथा सूक्ष्म जीव शामिल हैं। कोई समस्या नहीं होना चाहिए, एक एक करके सारा कुछ हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। चलिए आगे हम बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग, यहाँ ध्यान दीजिएगा साथी आप सभी लोग। नेक्स्ट आपका प्रश्न क्या रहा है, यहाँ ध्यान दीजिएगा कि पर्यावरण किससे बनता है। हम ये क्वेश्चन कर चुके हैं, एक सेकेंड साथी थोड़ा सा। चलिए आगे हम बात करते हैं साथी, तो आपका नेक्स्ट चैप्टर है वो क्या है, तो धारीय विकास या सतत विकास, जो कि हम इसका क्या करेंगे, तो कल के क्लास में इसका अध्ययन करेंगे। हर रोज आपका एक चैप्टर पूरा नोट्स के माध्यम से, पूरा थ्योरी के माध्यम से कंप्लीट करवाएंगे और उसके साथ साथ ही आपका कुछ ऑब्जेक्टिव जो होगा, जो कि बीपीएससी, यूपीएससी, यूपीपीएससी, जेपीएससी सभी में प्रश्न पूछे गए हैं, उसका हम प्रूफ के साथ आपको रिवाइज भी करवाएंगे, ठीक है। तो क्लास में बने रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है और पर्यावरण से आपका 100% क्वेश्चन पूछा जाएगा क्योंकि यह सिलेबस में आपका है। तो कल हम लोग साथ ही आपका धारीय विकास या फिर सतत विकास का अध्ययन करने वाले हैं, तो कल बिल्कुल मत आप लोग मिस कीजिएगा क्लास को। और आपसे विनती है कि कल की क्लास को कोशिश कीजिएगा कि आप अधिक से अधिक जोड़ें, ठीक है। तो आपका यह पहला जो पर्यावरण क्या है, पर्यावरण से हम क्या समझते हैं, यह आपका इंट्रोडक्शन क्लास था, जो कि साथ ही उम्मीद करते हैं कि हम समझाने में आपका समर्थ होंगे, ठीक है। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप लोग हमें प्रोत्साहित कर सकते हैं, कमेंट के माध्यम से आप हमें बता सकते हैं, ताकि हम रेगुलर बेस्ट से बेस्ट कंटेंट लाने में आपके लिए हम रेडी रहें, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद, जय भारत।